आज हम चिल्ड्रंस डे स्पेशल में Rainbow Cake बनाएंगे जो खाने में बहुत ही डिलीशियस है। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी recipe पसंद आएगी। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं Rainbow Cake बनाने की।
नमस्कार, मैं हूं anita, anita classy kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
Rainbow Cake बनाने के लिए सबसे पहले हम cake का बैटर बना लेते हैं। तो एक बाउल में आधा कप Condensed Milk लेंगे, इसी के साथ एक चौथाई कप तेल डालेंगे। फिर हम एक चौथाई कप Powdered Sugar डालेंगे और इसे विस्कर की सहायता से अच्छे तरीके से फ्लफी होने तक इसे मिक्स करते जाएंगे। Condensed Milk पहले से मीठी होती है तो हमने शुगर कम ही डाला है। अब हम इसके ऊपर एक छलनी रखकर एक कप Maida डालेंगे, एक छोटी चम्मच Baking Powder, आधी छोटी चम्मच Baking Soda डालकर इसे अच्छे से छान लेते हैं। फिर इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसे हम विस्कर की सहायता से धीरे-धीरे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने आधा कप दूध लिया है। आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में दूध डालते जाएं और इसे मिक्स करते जाएं। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल फ्लोइंग होनी चाहिए। ये अब मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें एक छोटी चम्मच Vanilla Essence डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल फ्लोइंग है। वनीला cake का बैटर बनकर तैयार है। अब हम इसे सिक्स इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। सभी में समान मात्रा में बैटर को डाल देते हैं। मैंने यहाँ पर सिक्स इक्वल पार्ट्स में बैटर को डिवाइड कर लिया है। अब हम कलर्स डालेंगे। तो सबसे पहले हम Red Food Colour की कुछ बूंदें डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर हम ग्रीन कलर की कुछ बूंदें डालेंगे और इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसी प्रकार हम सभी डिफरेंट कलर डालकर बैटर को तैयार कर लेंगे। आपके पास जो भी कलर अवेलेबल हो आप वो डालें। सभी कलर्स को बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे बेक कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक तवा गैस पर चढ़ा दिया है। फिर इसे ब्रश की सहायता से Oil लगा देंगे। फिर एक भाग cake के बैटर को हम इस प्रकार तवे में डाल देंगे और हल्का सा फैला देंगे। दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर बेक होने देंगे।
तीन मिनट के बाद ढक्कन हटाकर चेक कर लेते हैं। ऊपर से ये ड्राई हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट पर निकाल लेते हैं। ये अच्छे से बेक हो गया है। अब हम दूसरा cake के लेयर को बनाने के लिए फिर से तवे को एक टिश्यू पेपर से पोंछ लेते हैं और फिर ब्रश की सहायता से हल्का सा Oil लगा देंगे। फिर दूसरे पार्ट cake का बैटर को डालेंगे और इसे भी हल्का सा फैला देंगे और दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर बेक करेंगे। ये देखिए, ये भी अच्छे से बेक हो चुका है। अब इसी प्रकार हम सारे cake के बचे हुए कलर पार्ट्स को एक एक करके बेक कर लेंगे। ये देखिए, सारे कलरफुल cake बेक होकर तैयार हो चुके हैं। यहाँ पर मैंने एक कप Whipped Cream लिया है, जिसे मैंने फ्रिज में एक घंटे पहले ही रख दिया था ताकि ये अच्छे से चिल्ड हो सके। अब हम एक बर्तन में आइस रखकर इस Whipped Cream के बाउल को रख देते हैं और इसे हैंड ब्लेंडर की सहायता से अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। ये देखिए, ये अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। इसके पीक को देखिए, ये अब तैयार है। तो चलिए हम Rainbow Cake बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने सबसे पहले वॉयलेट कलर का लेयर लिया है। इसे अब हम शुगर सिरप से सोक कर लेते हैं। शुगर सिरप के लिए मैंने दो बड़ी चम्मच शुगर में एक चौथाई कप पानी डालकर मिक्स कर लिया था।
cake को अच्छे से शुगर सिरप से सोक करने के बाद अब हम Whipped Cream लगाएंगे। फिर नाइफ़ की सहायता से इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेते हैं। अब इसके ऊपर हम ब्लू कलर वाला लेयर रख देते हैं। इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। फिर इसे भी शुगर सिरप से अच्छे से सोक कर लेते हैं। फिर इसके ऊपर हम Whipped Cream लगा देंगे और अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इसी प्रकार हम सारे cake के लेयर को तैयार कर लेंगे।
और ये हमारा लास्ट लेयर जिसे मैंने शुगर सिरप से सोक कर लिया है। अब इसके ऊपर हम Whipped Cream लगाते हैं। इसे बिल्कुल अच्छी तरह से हम स्मूथ कर लेंगे। अब हम साइड्स में भी क्रीम लगा देते हैं और इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। फिर स्क्रैपर की सहायता से इसे फिनिश लुक देंगे। अब इसके टॉप पार्ट में भी डिज़ाइन बना लेते हैं। मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से रेनबो स्प्रिंकल से गार्निश कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे क्रीम से गार्निश कर सकते हैं।
इसके लुक को और भी बेहतर बनाने के लिए मैं साइड में गोल्डन बॉल से स्प्रिंकल कर रही हूँ। इसके साइड्स को हम अच्छे से क्लीन कर लेते हैं।
फिर हम cake के टॉप के पार्ट में भी गोल्डन बॉल से स्प्रिंकल कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए Rainbow Cake बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आपको मेरी Rainbow Cake की recipe कैसी लगी कमेंट के द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आप भी इस recipe को बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें।
वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।